हेलो फ्रेंड, आपको दोबारा वेलकम करता हूँ Google Ads tutorial in Hindi class में, जहां पर आप सीखेंगे how to create Google Ads campaign, वो भी बिल्कुल आपको हिंदी में सीखने को मिलेंगे। और यहाँ पर आपको फुल एसईओ ट्यूटोरियल क्लास के साथ साथ आपको डिजिटल मार्केटिंग, एसईओ ppc सारे के सारे डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर जो कोर्स है वो ट्रेनिंग है वो आप यहाँ पर सीख सीख सकते हो। तो फ्रेंड, आप जानते हो कि ppc expert full tutorial class यहाँ पर मिलेंगे, जहाँ पर आपको ppc full class step by step आपको मिलता रहेगा। तो यहाँ पर अगर आप एक एड कैंपेन क्रिएट करना चाहते हो तो first time ad campaign create करने से पहले आपको कौन सा वाला स्टेप लेना होगा ये मैं आपको साथ आज डिस्कस करूंगा। इसके बाद आपको एड कैंपेन क्रिएट करना सिखाऊंगा। तो चलिए फ्रेंड, मैं यहाँ पर आपको सामने में एक डैशबोर्ड लेकर आया हूँ, जहां पर आप देख सकते हैं कि Google ad tutorial in Hindi, और इसके साथ साथ आप देख सकते हैं कि मैं लिखा हूं कि how to create Google ads campaign, right. तो कोई भी एक नया एड कैंपेन क्रिएट करने से पहले आपको कुछ जो पॉइंट है वो आपको ध्यान देना होगा। शायद आप फ्रेशर हो या हो सकते हैं आप बिगिनर हो, और बिगिनर एड ट्यूटोरियल के लिए ये आपको ज्यादा बेनिफिट दे सकते हैं। तो चलिए, मैं भी आपका तरफ first time ad campaign create करने से पहले ऐसा कौन सा वाला गोल्डन रूल्स है जो मैंने याद करके एड कैंपेन क्रिएट कर लिया था और वही मैं एक्सपीरियंस आपको साथ शेयर करूंगा। तो चलिए, मैंने एक ब्राउजर के साथ मैंने एक वेबसाइट लिखा हूं जो ऑस्ट्रेलिया का यूएसए का है। आप देख सकते हैं Poppin is provided held USA based company, जो लोग एक्चुअली ऑफिस के लिए फर्नीचर सेल करता है, राइट। और ये फर्नीचर सेल करने के लिए आपको क्या करना होगा, पॉपिन जो डॉट कॉम है वो साइट आपको ओपन करना होगा। फ्रेंड याद रखिए, ये मैं कोई ऐसे एफिलिएट मार्केटिंग या वेबसाइट प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, बस आपको एग्जाम्पल के द्वारा ये साइट मैंने चूज किया है। और ये online furnishing, office furnishing, corporate branding और डिजाइनिंग सर्विसेज दे देते हैं, राइट। तो यहाँ पर जो हम लोगों का मेन टारगेट होगा ऑनलाइन फर्नीचर के लिए एक एड कैंपेन क्रिएट करने के लिए, राइट। तो कोई भी एक एड कैंपेन क्रिएट करने से पहले आपको ये डिसाइड करना होगा कि आप कौन सा तरीके से एड कैंपेन अगर क्रिएट कर लेंगे तो आपको ज्यादा से ज्यादा सेल होगा, राइट। और ये एड कैंपेन क्रिएट करने से पहले आपको डिसाइड करना होगा कि आप जो एड कैंपेन क्रिएट कर रहे हो उसका टाइटल एक्चुअली कौन सा टाइप का होना चाहिए और कैसे आप एड कैंपेन लिखेंगे तो ज्यादा से ज्यादा लोग इंप्रेस हो जाएंगे और आपका एड क्लिक में क्लिक करके ज्यादा से ज्यादा आपको बिजनेस को सेल दे सकते हैं। तो चलिए, मैंने एक छोटा सा कीवर्ड यहाँ पर लिखा हूँ, बाय फर्नीचर ऑनलाइन न्यूयॉर्क, जो लोकेशन है। अगर आप चाहते हो कि लोकेशन मेंशन नहीं करना चाहते हो तो बस आप बेसिकली बाय फर्नीचर ऑनलाइन ऐसे ही क्लिक करके आप एक एड कैंपेन क्रिएट कर सकते हो, राइट। तो कोई भी एड कैंपेन क्रिएट करने से पहले आपको थोड़ा सा एनालाइज करना होगा, और अगर आप पहली बार एड कैंपेन क्रिएट कर रहे हो तो शायद आप सोच नहीं पाते हैं कि कैसे आप एड क्रिएट करना होगा, राइट। तो एड कैंपेन क्रिएट करने से पहले आप थोड़ा सा कुछ पॉइंट जो है वो आप नोट कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर जो फर्स्ट प्रायोरिटी है मैंने दे चुका हूँ कि make your landing page for relevant. Number one है, अगर आप एक एड कैंपेन क्रिएट करना चाहते हो गूगल एड्स के द्वारा, तो Google Ads campaign create करने से पहले आपको जो वेबसाइट जो लैंडिंग पेज होगा वो आपको रिलेवेंट होना चाहिए। मान के चलिए आप एक ऑफिस फर्नीचर बेचना चाहते हो, जैसे मैं यहाँ पर टेबल बेचना चाहता हूँ, तो टेबल बेचने के लिए आपको जो रिलेवेंट वेबसाइट और आपको जो कंटेंट है वो आपको जरूर आपको वेबसाइट की लैंडिंग पेज के अंदर होना होगा, राइट। अगर आपको दिल में यही सवाल आ सकता है कि लैंडिंग पेज देखने को कैसा होता है, तो आप चाहे तो कोई भी एक लैंडिंग पेज क्लिक करके आप अपना ऐड खुद दे सकते हो। सो फ्रेंड, ये होता है एक लैंडिंग पेज और आप देख सकते हैं ये एक घटिया टाइप का लैंडिंग पेज मुझे लगता है। यहाँ पर सिर्फ के सिर्फ ईमेल डाटा कलेक्ट करने के लिए लैंडिंग पेज बनाया है, पर मैं ये लैंडिंग पेज का सपोर्ट नहीं करता हूँ। बस मुझे थोड़ा सा और एक लैंडिंग पेज की जरूरत है जो यहाँ पर जो रिलेवेंट है। आप देखिए यहाँ पर period guide luxury furniture create your premium home, तो ये नहीं चाहिए आपको, सिर्फ Wayfair furniture sales up to 70% off for top seller. तो चलिए ये वाला एक देख लेते हैं और इसके साथ साथ अगर ये रिलेवेंट लगते हैं तो आप भी चाहे तो इसका ही सेम टू सेम एक फर्नीचर आप क्रिएट कर सकते हो। तो मेरा उम्मीद है ये भी अच्छा नहीं है, बिकॉज आप देखिए टाइटल तो लिखा कि way for furnishing sale are up to 70% off और बस ये टाइटल के अंदर भी यही सेम चीज रखा और सेल करना चाहते हैं। पर अगर कोई भी 70% जो प्रोडक्ट है वो खरीदना चाहते हैं तो कौन सा वाला है जो एक्चुअली पहले क्या होता है जो प्रोडक्ट है वो देखना चाहते हैं, राइट। तो यहाँ पर देखने से पहले आपको एक ए बी मतलब क्या होता है, एक आपको जीमेल आईडी देना होगा। तो चलिए मैं कोई भी एक जीमेल आईडी देता हूँ, उन लोगों का जीमेल आईडी चाहिए, नहीं तो ये एड कैंपेन नहीं दिखाएगा, राइट। तो मैंने यहाँ पर डाल दिया और आपको जो रिलेवेंट लैंडिंग पेज है वो आपको सामने में आ चुका है। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं up to 70% off for home remodel के लिए। ओके, तो चलिए स्टार्ट शॉपिंग करता है। सो फ्रेंड यहाँ पर जो बात है, एड कैंपेन क्रिएट करने से पहले आपको एक खूबसूरत टाइटल लिखना होगा और टाइटल के अंदर आप जरूर एक बार आपका जो रिलेवेंट कीवर्ड है या सेल करने के लिए जो कीवर्ड चॉइस करे वो कीवर्ड आप जरूर टाइटल पे दे दीजिए, राइट। तो यहाँ पर देखिए एक लिखा है कि फर्नीचर सेल, मतलब इसका जो फर्नीचर जो टॉपिक है ये आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर जो 2 4 या 500 10 15 जितना सारे ऐड देख रहे हैं, ये ऐड के हिसाब से आप खुद थोड़ा सा दिमाग लगाकर आप एक यूनिक एड कैंपेन क्रिएट कर सकते हो। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि बाय फर्नीचर टुडे, ठीक है, मैं कॉल टू एक्शन वाला एड कैंपेन क्रिएट कर रहा हूँ और इसके साथ साथ मैं मेरा यूजर को फोर्स करना चाहता हूँ, राइट। इसके लिए मैं क्या करना चाहता हूँ, बाय फर्नीचर टुडे, अगर वो आज फर्नीचर खरीद लेंगे तो उसको मिनिमम कितना डिस्काउंट मिलेंगे ये भी आप देख लीजिए। तो देखिए यहाँ पर up to 50% with 10% cashback, तो ये मुझे अच्छा लगा। आप जानते हैं कि कोई भी ऐड कॉपी करना गलत काम है, पर मैं आपको एग्जांपल के द्वारा यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ और यहाँ पर आपको 20% डिस्काउंट देना है, राइट। तो देखिए मैंने लिखा बाय फर्नीचर टुडे और इसके साथ साथ अगर आज ही वो फर्नीचर खरीद लेंगे तो आपको उसको 40% ऑफ तो मिलेंगे और उसके साथ साथ 20% ऑफ, मतलब जाने की टोटली 60% ऑफ है। तो ये लोगों को इंप्रेस करने के लिए ऐसा एक आपको एड कैंपेन क्रिएट करना होगा। यहाँ पर टू डे मतलब लिखा, अगर ये एड कैंपेन आप मतलब क्लोज करके निकल जाएंगे तो ये ऑफर दोबारा आपको लिए नहीं मिलेगा, इसलिए आपको टू डे लिखा। तो फ्रेंड आप देख सकते हो एक टाइटल लिखने से पहले आप दो चार ऐड दूसरों को भी देख लीजिए और उसके साथ साथ आपको जो सही तरीके से टाइटल लिखते हैं वो टाइटल के आप थोड़ा खुद डिफेंड करके आप ऐसा ही एक यूनिक एड कैंपेन बना सकते हो। फ्रेंड इसके साथ साथ और आते हैं क्या पॉइंट है, ऑप्टिमाइजेशन योर नेगेटिव कीवर्ड। तो आप देखिए ये जो अगर नेगेटिव कीवर्ड है, नेगेटिव कीवर्ड आप कैसे ढूंढेंगे? मान के चलिए आप कोई एक एड कैंपेन क्रिएट करना चाहते हो पर आप ये नहीं चाहते हो कि एग्जैक्टली आपका जो कीवर्ड है उसके साथ साथ आपको एक नया जो कीवर्ड है अगर डालेंगे, जैसे मान के चलिए मैं एग्जांपल के द्वारा मैं लिखा फेक बाय फर्नीचर, तो आप देख सकते हैं फेक बाय फर्नीचर लिखने के भी आपको बहुत सारे ऐड आ रहे हैं, तो ये रिलेवेंट नहीं है, राइट। अगर कोई फेक लिखते हैं तो मतलब ये सारे के सारे जो वेबसाइट आ रहे हैं तो आप शायद सोच सकते हो कि फेक वाला आ रहे हैं, तो आप इसको बिलीव नहीं करेंगे, राइट। इसीलिए आपको क्या होगा, आपको रिलेवेंट जो नेगेटिव कीवर्ड है वो आपको डालना होगा। जैसे फर्नीचर अगर आपको कीवर्ड होगा तो आप यहाँ पर फेक ऐड करके और इसके साथ साथ आपको जो कीवर्ड है ऐसे ही आप बहुत सारे आपको जो कीवर्ड नेगेटिव कीवर्ड वो ऐड कर दीजिए, बिकॉज अगर कोई फेक फर्नीचर लिखेंगे तो आपको ऐसा ही बुरा तरीके से आपको ऐड देखने को नहीं मिलेंगे जो ये लोग एक्चुअली ऐड दिखा रहे हैं, राइट फ्रेंड। इसके साथ साथ आ जाता है, इसके साथ साथ आ जाता है कि use the right keyword match match type. इसके साथ साथ आ जाता है use the right keyword match type. तो अगर आपको कीवर्ड के साथ साथ मैच हो जाता है तो वही कीवर्ड आप चूज कर लीजिए, ओके। और use every relevant ad extension, पर एक कीवर्ड के लिए आप अलग अलग एड एक्सटेंशन क्रिएट कर सकते हो। और हाँ, अगर आप एक एड कैंपेन क्रिएट कर रहे हो तो प्लीज आपको जो लैंडिंग पेज है वो जरूर मोबाइल ऑप्टिमाइजेशन बना लीजिए, बिकॉज आप जानते हो कि ज्यादातर ज्यादा मोबाइल पे ही लोग इंटरनेट सर्फिंग करना पसंद करते हैं। अगर आप एक इंडियन हो और आप जानते हो इंडिया के अंदर ज्यादातर ज्यादा लोग कंप्यूटर से ज्यादा फोन पे इंटरनेट यूज करना ज्यादा पसंद करते हैं, तो आपका जो एड है वो कैंपेन जरूर आप मोबाइल ऑप्टिमाइजेशन बना लेना।
ओके फ्रेंड, इसके साथ साथ आपको जो मेन और एक ऑप्शन है कि यूज गूगल रीमार्केटिंग फर्नीचर। आप ये बताएंगे कि मैं रीमार्केटिंग करने की क्या जरूरत है। आप जानते हो कोई भी एक यूजर जब पहली बार आपका ऐड देखते हैं तो वो खरीदने के लिए डिसाइड नहीं कर पाते, इसीलिए आपको दोबारा उसको रिटारगेटिंग करना पड़ता है। बिकॉज एक बार देखेंगे, दो बार देखेंगे, तीन बार अगर वो ऐड आपको सेम टू सेम देखेंगे तो खुद डिसाइड कर पाएगा कि हाँ ये मेरा लिए परफेक्ट है या नहीं। इसीलिए आपको गूगल रीमार्केटिंग फीचर्स जो है वो आपको इस्तेमाल करना होगा। और फ्रेंड, मैं ऐसा ही आपको एड कैंपेन क्रिएट करने से टिप्स और ट्रिक नहीं बताता हूँ, आपको स्टेप बाय स्टेप जो रिलेवेंट है वो मैं कंटेंट आपको साथ शेयर करता हूँ। और Google ads tutorial in Hindi में आपको ऐसा ही बहुत सारे एड्स के ऊपर जो कैंपेन है स्टेप बाय स्टेप आपको सीखने को मिलेंगे। अगर आप एक बिगिनर हो तो आपके लिए चैनल सबसे ज्यादा बेनिफिट है, अगर आप एक फ्रेशर हो तो भी आपको लिए बेनिफिट है। अगर आप ऑलरेडी एड कैंपेन क्रिएट करते हो, आप ऑलरेडी गूगल एड्स के ऊपर ज्यादा से ज्यादा काम कर चुके हो और आप गूगल एड्स के ऊपर एक्सपर्ट भी हो तो भी मैं आपको हेल्प कर सकता हूँ। सो फ्रेंड, आपको रिक्वेस्ट करूंगा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके साथ साथ जो रिलेवेंट वीडियो आने वाला है वो वीडियो आपको तुरंत मिलता रहेगा अगर आप एक बेल बटन दबा लेंगे। चलिए फ्रेंड, बहुत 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 बोरिंग क्लास मैंने आपको कर लिया है। अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज आप कमेंट कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और अगर आपको बुरा लगता है तो डिसलाइक कर सकते हैं। बस आपको साथ मुझे दोस्ती करना है और मेरा साथ जुड़े रहिए, फैमिली बड़ा कीजिए। चलिए मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ, तब तक आप हैप्पी रहिए, खुशी रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।